हाई गाईज वेलकम है आप सभी का आज की इस वीडियो में जिसमें हम काउंडाउन करेंगे ऐसी टॉप 10 एमेजनी क्राइम थ्रिलर और सस्पेंस वेब सीरीज जिन में आपको एक नेक्स्ट लेवल एक्शेन, क्राइम, मिस्ट्री और ड्रामा देखने को मिलेगा और इसे पहले भी हमने टॉप 10 बेस्ट क्राइम और सस्पेंस ट्रिलर वेब सीरीज के ओपर वीडियो बना रखी है अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा तो आई बटन और इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उस प्लेलिस्ट का लिंक मैंने दे रखा है तो बढ़ते हैं फ्रेंड्स आज के इस टॉप 10 लिस्ट के और और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर किलिएगा दोस्तो नमबर 10 पर है सीरीज डैमेज ये एक बेस्ट साइकोलोजिकल थ्रिलर वेब सीरीज है इस सीरीज के अब तक दो सीजन्स रिलीज हो चुके है लेकिन इन दोनों की स्टोरी लाइन डिफ्रेट है और आज हम बात करेंगी इसके सीजन बन की सीरीज की कहानी में दिख इनना का हाथ होता है या उनका किलर कोई और होता है ये आपको इस सीरीज में जानने को मिलेगा इस सीरीज के सीजन वन में टोटल 15 एपिसोड सा आपको देखने मिलते हैं जिनकी लेंग 20 से 25 मिनिट है सीरीज का क्राइम ध्रील और सस्पेंट जेनर आपको बिल्कुल भी ब बड़ा गेमी सर सीरील के लिए पैटन दे तुम सब एक जैसे हो जान देनी भी पड़ती है और सब एक जैसे हो लेनी भी नमर 9 पर आती है सीरीज तंदूर इस सीरीज को उल्लू प्लैटफॉर्म पर रिलीज किया गया है वैसे तो हम सभी लोग जानते है कि उल्लू पर जादा दर एरोटिक थ्रिलर्स और 18 प्लस ओडियंस के लिए वेब सीरीज की जाती है लेकिन फिर भी उल्लू प्लैटफॉर इस सीरीज की कहानी में एक कपल को दिखाया जाता है जिनकी शादी हो जाती है और शादी के बाद वो आत्मी उसकी पत्नी को एक तंदूर में डालकर मार देता है तो क्या वज़ा होती है उस आत्मी के पास जिसने उसकी पत्नी को एक बेरहम मौत दी होती है यह सब जानने क अगली बार तो मेरी बीवी के साथ नजर आया, तो तेरे कोटे काट के तेरे मुँ में ठूस दूँगा दिल्ली की तंदूर काण में साइल शर्मा की कलकोट में पेशी, क्या हमारा कानून इस इंसान को सजाय मौत देगा? अबा को अंचानता है, कि मैं आज भी बलक से उतना ही प्यार करता हो, जितना की पहले दिन किया था आठवे नमबर की सीरीज है डेंजिरस, यह एक एक्शन क्राइम ट्रिलर फेप सीरीज से जिसे एमेक्स प्लेयर पर रिलिस गया गया है इस सीरीज के अंदर ज्यादा थरा आपको क्राइम और एक्शन के साथ साथ भर भर के बोल्ड सीन देखने को मिलेगे इस सीरीज की कहानी में एक बड़े बिजनेसमैन आदित्य धनराज को दिखाय जाता है जिसकी वाइप अचानक से कई मिसिंग हो जाती है और इस मिसिंग केस की इन्मिस्टिकेशन के लिए नेहा नाम की एक पुलिस ऑफिसर आती है सीरीज के अंदर नेहा का रोल वीफाचा बासो ने प्ले किया है और एक्शेर में नेहा उस बिजनेसमैन आदित्य धनराज की एक्स गल्फरेंड होती है सीरीज के अंदर ट्विस तब आता है जब आदित्य से किडनेपर कुछ बड़ी आमाउंट मांगता है उसकी वाइफ को रिलीस करने के लिए तो क्या आदित्य उस किडनेपर को पैसे देता है या नहीं क्या फिर वो अपनी एक्स गल्फरेंड नहा के साथ फिर से नई जिन्दगी शुरू करता है और इसने आदित्य की वाइफ को किडनेप किया होता है ये सब सस्पेंस और राज आपको इस वेब सीरीज में देखने को मिलेगे इस सीरीज का आप तक एक सीजन रिलीज हो चुका है जिसमें टोटल सेवेन एपिसोड्स है और हर एपिसोड की लेंद आपको 15 से 20 मिनिट देखने को मिलेगी अदित्य धनराज, इंडिन मिलिनेर, इसकी बाइफ, तिया धनराज, उससे 30 गंटों से लापता है नेक्स्ट और नमबर सेवन पर है सीरीज दम्यंती ये MX प्लेयर पर रिलीज वी एक Crime Thriller वेब सीरीज है जिसमें दम्यंती नाम के एक History Professor को दिखाए गया है जिसे Investigation और Research करना बहुत पसंद होता है सीरीज के अंदर दम्यंती और उसके Husband एक बार घुमनिक ले रिसॉर्ट जाते है लेकिन वहाँ जाने पर दम्यंती को Realize होता है कि उस रिसॉर्ट के Owner के Family के अंदर कुछ Unusual हो रहा है और फिर दम्यंती उस Owner के Family को Investigate करने में लग जाती है और उसके बाद सीरीज में जो होता है वो आपको Thrill के साथ-साथ हीला कर रख देगा इस सीरीज का अब तक एक सीजन रिलीज हो चुका है जिसमें Total 7 Episodes है और सीरीज के बारे में एक Fact और भी है कि ये एक 18 Plus सीरीज है जिसे आफ फैमिली के साथ नहीं देख सकते इस सीरीज के आप तक 3 सीजन रिलीज हो चुके है जिनकी स्टोरी इस आपस में Connected है सीरीज के कहानी रनवीर नाम के एक इनसान के जिसकी बेवी का Murderer हो जाता है और उस केस के Investigation CID करती है और कैसे वह उस Murderer तक पहुच्छती है ये सीरीज में आपको देखने मिलता है पर आप हिंदी में देख सकते हो इस सीरीज की कहानी है एक Psychiatrist डॉक्टर कियाना वर्मागी जिसके होबी होती है कि वह पेचेंट्स की Personal Life में जाकर उनके Problems को Solve करती है और कभी कभी जिसकी वज़ह से वह वीप Trouble में आ जाती है एक बार वो उसके Patient के Personal Life में जाकर उसकी Help करती है लेकिन बाद में वो खुद एक Murder Case में फच जाती है तो इस Murder Case से वो कैसे बाहर निकलती है ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखने होगी मेरी कियाना येश के साथ पिस्तर में लिपटी हुई दो गंडे है आपके पास उसको बोले से रेडर करते हैं Just tell me the truth, have you killed येश कापूर? फॉर्थ नमबर की सीरीज है रतांचरल ये एक Crime Thriller और Action पर Best Web सीरीज है जिसे आप MX Player पर देख सकते हो मिर्जापूर और Sacred Game की तरह इस सीरीज के अंदर भी आपको भर-भर के गालिया और Adult Sins देखने को मिलेगे इस सीरीज की कहानी एक True Story से inspired है जिसमें आपको 1980s के बनारस से गैंस्टर की कहानी दिखाई गई है जहाँ पर Wasim Khan नाम का एक गैंस्टर होता है जो आप Smuggling और राज करता है लेकिन वही दूसरी तरफ Wasim Khan के Opposite में Vijay Singh नाम का एक आथमी होता है जो Wasim Khan को हटा कर खुद बनारस पर राज करना चाता है और उन दोनों के बीच में एक Personal दुश्मनी होती है तो क्या वो पर्सनल दुश्मनी होती है और क्या विचे वसीम खान को मार कर उसकी जगा ले पाता है या नहीं यह आपको वेब सीरीज में देखने मिलेगा जो यह चूतियों की फोज गटी कियो ना पहले उनको लेंड खड़ा करना सिखा तो मैं बादा चल रहो है विचे कौन है गाण केंते बंदू काय टिका रहे हो नंबर तीन पर है दोस्तों सीरीज सीटी आफ ड्रीम्स यह एक क्राइम और मिस्टरी थ्रिलर सीरीज है जिसे होट स्टार पर आप हिंदी और टेल दोनों लैंग्विजेस में देख सकते हो सीरीज की कहानी में दिखाय गया है कि मुंबई शहर के एक बड़े पॉलिटीशियन अमय गाईकवाड की गोली उमार कर हत्या करने की कोशिश की जाती है और इस एक्सिडेंटल मर्डर अटेम्ट के बाद पॉलिटेकली स्टेट एकोनोमिक्स हिल जाती है और उसके बाद जब गाईकवाड अपनी मौद के करीब होते है तब यह फैसला होना होता है कि गाईकवाड की फैमिली से आगला लीडर कौन बनेगा जो गाईकवाड की कुर्सी को समा लेगा तो सीरीज में आगे क्या होता है? कौन गायकवाड की पॉलिटिकल पावर कास्ट ले हगदार होता है? क्या गायकवाड सर्वाइव कर पाते है या नहीं? और कौन होता है जिसने गायकवाड पर गोली चलाई थी? ये सब जानने के लिए आपको ये सीरीज देखने होगे दोस्तो हमारे सेकेंड नमबर की वेब सीरीज है तक्दिर जो की एक बेंगाली मिश्टरी क्राइम त्रिलर वेब सीरीज है जिसे आप होई चोई के साथ साथ एमेक्स प्लेयर पर हिंदी में देख सकते हो इस सीरीज की कहानी तक्दिर नाम के एक फ्रीजर वेन ड्राइवर की लाइफ पर बेज़ जाए जिसकी लाइफ में ट्विस तब आता है जब उसकी फ्रीजर वेन में एक अंजान डेट बॉड़ी मिलती है और उसके बाद क्या कुछ होता है उस ड्राइवर की लाइफ में और वो dead body उसकी बेहन में कहा से आती है और वो किस की होती है यह सब जानने के लिए आपको यह series देखनी होगी इस series के अंदर total 8 episodes है जिसे आप 20-30 minute की length के साथ देख सकते हो दोस्तो बात करेंगे number one series की लेकिन उस series को बताने से पहले आप सभी से एक request है कि अगर आपको इस वीडियो में अब तक के कुछ भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करें दोस्तो आज की इस list की number one series है murder मेरी जान series की कहानी आदित्या और सोनल लाम के एक ऐसे unusual कपल के बारे में जिसमें आदित्या एक police officer होता है और इसके साथ सोनल लाम की लड़की जो की एक धोके बास और कौन आर्टिस होती है जो लोगों को शादी के नाम पर लूटने का काम करती है series के अंदर murder और crime investigation दिखाया गया है जिसे ये दोनों मिलकर solve करते है लेकिन बाद में इन cases को solve करते हुए इन दोनों की life एक puzzle की तरह हो जाती है तो क्या कुछ होता है आदित्या और सोनल के बीच बाद में ये सब जानने के लिए आपको ये series देखना जरूरी है IMDb पर इस series को 8.2 out of 10 की rating दी गई है और इस series के total 200 episodes है जिसे 10 से 15 minute में आप देख सकते हो तो दोस्तो ये थी आज की top 10 हिंदी crime और mystery thriller web series जिने हम में से काफी लोगों ने अभी तक नहीं देखा होगा और अगर आप और भी crime thriller web series के बारे में जानना चाहते हो तो वीडियो के end में और नीचे description में उस playlist को आप जाकर देख सकते हो आज की list में आपको कौन सी series सबसे ज़्यादा अची लगे comment में जरूर बताईए और किसी भी movie या web series से related कोई queries हो तो आप मुझे instagram पर पूछ सकते हो तो मिलते है friends नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए take care and bye bye